तो दोस्तों आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है और यह Find My Device नाम की अप्लिकेशन इंस्ट्रॉल कर लेनी है और इसे Open कर लेना है आपको यह अप्लिकेशन उसी फोन में इंस्ट्रॉल करनी है जिस फोन से आप दूसरे फोन की जी लोकेशन देखना चाहते हैं, उसके बाद open करने के बाद यहाँ आप देख रहे हैं, मेरे 5 फोन दिखा रहा हैं, यह 5 फोन जोने जिनमें मेरी इचल रही है आटी का मतलब है जब आप फोन को इंटॉल करते हैं या नया फोन खरीदे तो आप उसमें एक आएडी बनाते हैं जो कि गूगल के आइडी होती है यह भी आईडी अपके पांच फोन में होनी चाहिए तब आप दूसरे फोन की लोकेशन देख आपको दूसरे फोन में नेट भी ओन रखना है और लोकेशन भी ओन रखनी है नेट चाहे आपका वाइफाई हो या देटा मोड हो उससे कोई मतलब नहीं है और चाहे आपके फोन में सिम हो या ना हो उससे कोई मतलब नहीं है आपके फोन में बस नेट होना चाहिए और जो आ तो जैसा कि आपने देखा जैसे मैंने स्टॉप साउंड पे क्लिक करा साउंड स्टॉप हो गया और जैसे प्ले करा वो इंट्रोल प्ले हो गई थी कर देखा कने हैं अपने फोने प्लेहां को आपन्य प्ले इसे यहीं से लोग करें और आपको ऑगर अपना फोर्मेट मारा है तो आप संपलर ही दे डीक कर circled ुजय कर दीजिए जो अपका सेक्टों बल्च और फोर्मेट का न siento tap तब तक के लिए गुडबाई